हेलो फूड लवर्स, कैसे हैं आप सब लोग? Welcome to Aroma of Kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही मज़ेदार और बहुत यूनिक रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि है वेज kulcha sandwich. इसको बनाना बहुत आसान होता है दोस्तों, और यकीन मानिए अगर आपने ये एक बार अपने बच्चों को खिला दी तो वो नॉर्मल सैंडविचेस खाना भूल जाएंगे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पर मैंने सब्जियों में लिया है एक प्याज, एक टमाटर, एक शिमला मिर्च और दो हरी मिर्चें। इनको हम बारीक चॉप कर लेंगे। तो दूसरी तरफ यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पैन और उसमें मैंने डाल दिया है एक छोटा चम्मच बटर। इस जगह पर आप घी या फिर ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा मेल्ट होने देते हैं। देखिए मेल्ट हो गया बटर। अब इस स्टेज पर हम इसमें डाल देते हैं सब्जियां जो हमने करी थी बारीक चॉप। इसको अच्छे से पकाएंगे दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। टारगेट यहाँ पर दोस्तों ये है कि जो भी इनका मॉइस्चर है सब्जियों का, जो इनके अंदर पानी होता है, वो सारा सूख जाए और इनके अंदर क्रंची फ्लेवर आ जाए। तो दो मिनट तक इनको अच्छे से इसी तरह से पकाते जाएंगे, बीच-बीच में सौटे करते जाएंगे। देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें से उड़ने लगा है और इस एक स्टेज पर आकर बिल्कुल आप देखेंगे सब्जियां अलग हो चुकी हैं, यानी कि उनका जितना भी मॉइस्चर था वो सूख चुका है। इस स्टेज पर हम इसमें डाल देंगे एक कप पनीर, जिसको मैंने मैश किया है, ग्रेट नहीं किया है। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च। हल्दी यहाँ पर दोस्तों मैंने कलर के लिए डाली है और काली मिर्च फ्लेवर के लिए। मैंने लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया है क्योंकि हम ऑलरेडी ग्रीन चिली डाल रहे हैं। अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे मिक्सचर को। थोड़ा सा पनीर को दबाते दबाते मिक्स करेंगे। यहाँ पर मैंने ग्रेट इसलिए नहीं किया है पनीर क्योंकि कहीं-कहीं थोड़ा सा मोटा टेक्सचर आता है पनीर का, वो काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। तो देखिए इसको भी हम थोड़ा सा ड्राई होने देते हैं। कितना अच्छा कलर लग रहा है देखने में स्टफिंग का। अब इस स्टेज पर हम डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच टमाटो केचप। इसको मिक्स कर देते हैं और अपनी गैस को कर देते हैं अब बंद। हमारी स्टफिंग तैयार है बिल्कुल। अब चलते हैं कुलचे की तरफ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं कुलचे, जो कि आपको किसी भी मार्केट में इजीली मिल जाएंगे। आप किसी भी तरीके के कुलचे ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर नॉर्मल प्लेन कुलचे लिए हैं। तो अब मैं एक kulcha लेकर उसकी एक तरफ मेयोनीज़ अच्छे से स्प्रेड कर लेती हूँ। मेयोनीज़ यहाँ पर बहुत क्रीमी फ्लेवर देगी, इसको ज़रूर लगाइएगा। और इसी तरीके से बाकी सारे भी कर लेते हैं तैयार। उसके बाद जिस तरफ मेयोनीज़ लगाई थी उस तरफ हम अपनी स्टफिंग अच्छे से बिछा देते हैं पूरे कुलचे के ऊपर, थोड़ा सा चम्मच से दबाते हुए ताकि वो निकले ना।
तो देखिए तैयार हो गई। अब क्या करेंगे, दूसरा kulcha लेके उसके ऊपर रख दिया, थोड़ा सा दबा दिया और इसका जो ऊपर का सरफेस है उस पर हम लगा देते हैं बटर, जो कि सिकने में इसको हेल्प करेगा। तो देखिए बटर भी लग गया, यानी कि अब क्या है, सैंडविच सिकने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया पैन और उसमें अब आप रख देते हैं इस सैंडविच को। तो जो बटर वाली साइड थी दोस्तों वो हमने नीचे रखी है और इसको सिकने देंगे। जब तक ये सिक रही है तब तक ऊपर वाली साइड पर हम बटर लगा लेते हैं। तो इसको हम मीडियम टू हाई हीट पर सेकेंगे एक मिनट के लिए, क्योंकि ये सिकने में ज़्यादा टाइम तो लेगा नहीं, है ना। थोड़ा सा दबा देते हैं, इस तरीके से दबा दबा के सेकते हैं। तो एक मिनट हो गया है, अब मैं पलट के दिखा देती हूँ दोस्तों। ये देखिए अच्छा कलर आ गया है। इसी तरह से दबाते हुए हम नीचे की साइड भी सेक लेते हैं। ये जो kulcha sandwich है दोस्तों, ये आप बच्चों को ब्रेकफास्ट में दीजिए, इवनिंग snacks में दीजिए, बर्थडे पार्टीज़ में या किटी पार्टीज़ में भी सर्व कर सकते हैं, उनको ज़रूर पसंद आएगी। तो देखिए दूसरी तरफ भी कितनी बेहतरीन सिक्के तैयार हुई है ये सैंडविच। तो बिल्कुल तैयार है हमारी सैंडविच। इसको निकाल लेते हैं प्लेट में और बाकी की सैंडविच भी इसी तरीके से बना लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, सारी सैंडविचेस मैंने बना ली हैं। लगभग इतनी स्टफिंग से मैंने चार सैंडविच बनाई जो कि पाँच से छः लोगों के लिए सफिशिएंट हैं। एक क्लोज व्यू देख लेते हैं। देखिए कितनी डिलीशियस लग रही हैं। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है दोस्तों। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हम लोग मिलेंगे एक अगली नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।